नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूँ अंशिता श्रीवास्तव। इस बुलेटिन में आज बात होगी दिल्ली में बुलडोजर राजनीति की, प्रशांत किशोर को लेकर कांग्रेस की रणनीति की। जानेंगे कुमार विश्वास और अलका लांबा के घर क्यों पहुँची पंजाब पुलिस, हिमाचल प्रदेश में आपकी रणनीति से बीजेपी को क्यों लग रहा है डर। बात करेंगे शिवसेना सांसद संजय राउत के फोन टैपिंग की, राष्ट्रपति चुनावों में विपक्ष की रणनीति की और बुलेटिन के आखिर में बात देश की घटती विकास दर की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। यूपी के अस्पतालों की बदइंतजामी पर डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक हुए नाराज, कहा स्वास्थ्य विभाग के हालात देखकर हुए शर्मिंदा। akhilesh yadav का तंज, अपनी सरकार के कामकाज की कमियाँ बता रहे हैं डिप्टी सीएम। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत का बीजेपी पर निशाना, कहा बीजेपी चुनाव जीतने के लिए करती है हिंदुत्व और राष्ट्रवाद का इस्तेमाल, हमारा हिंदुत्व धार्मिक मान्यता के लिए है, मुझे हिंदू होने पर गर्व, सभी धर्मों का सम्मान करता है हिंदू। दिल्ली कैपिटल्स के एक और खिलाड़ी को हुआ कोरोना, टिफ शेपर्ड की रिपोर्ट आई पॉजिटिव, टीम के छह खिलाड़ियों को हो चुका है कोरोना। कई दिन की गिरावट के बाद आज शेयर बाजार में रही तेजी, पाँच सौ चौहत्तर अंकों की तेजी के साथ सत्तावन हजार सैंतीस अंक पर बंद हुआ सेंसेक्स, एक सौ अठहत्तर अंकों की तेजी के साथ सत्रह हजार एक सौ सैंतीस अंक पर पहुँचा निफ्टी। तो अब सुर्खियों के बाद बात आज की सबसे बड़ी खबर की। हनुमान जयंती पर दिल्ली में निकाली गई शोभा यात्रा के दौरान हुए टकराव के बाद आज राजधानी के जहांगीरपुरी में बुलडोजर की आवाजें सुनाई देने लगी। अवैध अतिक्रमण के नाम पर एक सामुदायिक निर्माण को चुन चुनकर हटाया गया। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुँचा। कोर्ट ने एमसीडी की कार्रवाई पर रोक के आदेश दिए, लेकिन कोर्ट के आदेश के बावजूद दो घंटे तक बुलडोजर चलता रहा, जिसे लेकर पूरे देश में राजनीति गर्म हो रही है। दिल्ली के जहांगीरपुरी में हनुमान जयंती पर दो समुदायों के बीच झड़प हुई थी। मामले में लगातार जाँच जारी है। कई लोगों को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है, लेकिन इस घटना के बाद दिल्ली पुलिस और सरकार दोनों पर ही विपक्ष सवाल उठा रहा है। इतना ही नहीं, विपक्ष का तो आरोप है कि इस घटना के लिए बीजेपी ही जिम्मेदार है, यानी सरकार चौतरफा घिर गई है। लेकिन इसी बीच उत्तरी दिल्ली नगर निगम ने एक ऐसा कदम उठाया है जिससे साफ है कि बीजेपी सभी जगह अब एक ही तरह से कार्रवाई करते हुए अपनी मनमर्जी चलाएगी। दरअसल नगर निगम ने इस घटना के आरोपियों की संपत्ति पर बुलडोजर चलाने का ऐलान किया है। निगम के इस फैसले के बाद सुबह से ही जहांगीरपुरी में हड़कंप मच गया था। लोग अपना सामान हटाने में जुट गए थे, तो वहीं सुरक्षा बलों ने फ्लैग मार्च भी किया। जहांगीरपुरी में बुलडोजर से फुटपाथ, सड़क पर अवैध कब्जे और अतिक्रमण को हटाए जाने का अंदेशा हुआ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जहांगीरपुरी में एमसीडी की कार्रवाई पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने जहांगीरपुरी में उत्तरी दिल्ली नगर निगम द्वारा अतिक्रमण के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान पर यथास्थिति बनाए रखने का आदेश दिया है।
सुप्रीम कोर्ट इस मामले में कल सुनवाई करेगा, लेकिन बीजेपी की रणनीति से हर कोई वाकिफ है कि वो ऐसा करके खौफ पैदा करना चाहती है और उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, गुजरात के बाद अब ये बुलडोजर दिल्ली तक पहुंच चुका है। वहीं मोदी सरकार की इस मनमर्जी और लोगों में खौफ पैदा करने की नीति पर विपक्ष ने आपत्ति जताई है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने तो पीएम मोदी पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, आठ साल की बड़ी चर्चा के परिणाम स्वरूप भारत के पास केवल आठ दिनों का कोयला भंडार है। मोदी जी, महंगाई का दौर चल रहा है, बिजली कटौती से छोटे उद्योग धराशायी हो जाएंगे, जिससे नौकरियों का और नुकसान होगा। मोदी जी, नफरत के बुलडोजर बंद करो और बिजली संयंत्रों को चालू करो। राहुल गांधी ने अपने ट्वीट के जरिए पीएम मोदी को महंगाई और दूसरे मुद्दों पर ध्यान देने की सलाह दी है। इसके अलावा एआईएमआईएम चीफ ओवैसी ने भी सरकार की कार्यवाही पर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा, बीजेपी ने गरीबों के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया है। बीजेपी अतिक्रमण के नाम पर यूपी और एमपी की तरह दिल्ली में भी घरों को तबाह करने जा रही है। कोई नोटिस नहीं, अदालत जाने का मौका नहीं, बस गरीब मुसलमानों को जिंदा रहने की सजा देना है। इसके साथ ही उन्होंने दिल्ली की केजरीवाल सरकार को भी आड़े हाथों ले लिया। खैर, अब सरकार ने महंगाई जैसे मुद्दों से जनता का ध्यान भटकाने की पूरी प्लानिंग कर ली है। ऐसे में देखना होगा कि सरकार का ये तानाशाही रवैया और कितनों के लिए मुसीबत बनता है। बीजेपी की बुलडोजर राजनीति को लेकर राहुल ने कहा कि ये लोग संवैधानिक मूल्यों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। गरीबों और अल्पसंख्यकों को सरकार की तरफ से प्रायोजित रूप से निशाना बनाया जा रहा है। बीजेपी को इसके बजाय उनके दिलों में नफरत को दूर करना चाहिए। कांग्रेस बीजेपी की घेराबंदी के साथ ही उसके खिलाफ मजबूत रणनीति भी तैयार करने में जुटी हुई है। इसके लिए उसे प्रशांत किशोर का साथ मिल गया है। पीके की कांग्रेस में भूमिका भी तय हो गई है। कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कांग्रेस को फिर से मजबूत करने का बीड़ा उठाया है। दस जनपथ पर सोनिया गांधी की अध्यक्षता में बैठकों का दौर जारी है, तो वहीं सोनिया गांधी ने छत्तीसगढ़ और राजस्थान के मुख्यमंत्रियों को दिल्ली तलब किया है। अशोक गहलोत और भूपेश बघेल दिल्ली में मौजूद हैं, तो वहीं राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने पीके को लेकर बड़ी बात कही है। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर के कांग्रेस में शामिल होने की खबरों के बीच राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने कहा है कि उनका अनुभव विपक्ष को एकजुट करने में काम आ सकता है। यही नहीं, गहलोत ने प्रशांत किशोर को देश का ब्रांड भी बताया। आपको बता दें कि चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की तरफ से अगले लोकसभा चुनाव और कांग्रेस में नई जान फूंकने के लिए पेश की गई रणनीति पर पार्टी के भीतर गहन मंथन का दौर जारी है। इसी सिलसिले में मंगलवार को एक बार फिर से पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं ने प्रशांत किशोर के साथ चर्चा की थी। वहीं बुधवार को दिल्ली में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के साथ बैठक से पहले राजस्थान के मुख्यमंत्री ने कहा, प्रशांत किशोर देश में एक ब्रांड बन गए हैं। 2014 में वो नरेंद्र मोदी के साथ थे, फिर नीतीश कुमार के साथ और पंजाब में कांग्रेस के साथ वो कई अन्य लोगों के साथ भी रहे हैं। हम विशेषज्ञों और एजेंसियों से भी सलाह लेते हैं, इसलिए उनका अनुभव विपक्ष को एकजुट करने में काम आ सकता है। अशोक गहलोत ने केंद्र की मोदी सरकार पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा, देश में जिस तरह से हिंसा हो रही है उससे देश किस दिशा में जाएगा ये सबको पता चल गया है। देश में खतरनाक पॉलिसी चल रही है, देशवासियों को समझना पड़ेगा। हमेशा सत्ता पक्ष का काम हिंसा रोकना होता है, लेकिन यहाँ उल्टी गंगा बह रही है। खबरों की माने तो कांग्रेस में पीके के शामिल होने की बस औपचारिक घोषणा होना बाकी रह गया है। पीके को चुनाव रणनीति के साथ विपक्षी दलों के साथ बातचीत और समझौते की पूरी जिम्मेदारी दिए जाने के संकेत मिल रहे हैं। पीके के लगभग सभी पार्टियों से अच्छे रिश्ते हैं, इसलिए कांग्रेस के साथ वो दूसरे दलों को आसानी से जोड़ सकते हैं, जिसका असर 2024 के लोकसभा चुनावों में दिखाई देगा। पीके 2024 के साथ ही विधानसभा चुनावों के लिए भी कांग्रेस के लिए रणनीति तैयार करेंगे। लोकसभा चुनावों से पहले जिन राज्यों में चुनाव होने हैं उनमें आंध्र प्रदेश को छोड़कर बाकी जगह कांग्रेस और बीजेपी के बीच ही मुख्य मुकाबला होना है। इसकी शुरुआत गुजरात और हिमाचल प्रदेश से हो चुकी है। हिमाचल प्रदेश में इस बार आम आदमी पार्टी भी जोर दिखाने की कोशिश कर रही है, लेकिन समस्याएं कांग्रेस से ज्यादा बीजेपी के सामने खड़ी हो रही हैं। आपसे हिमाचल में क्यों परेशान दिख रही है बीजेपी, देखिए ये रिपोर्ट। हिमाचल विधानसभा चुनावों में अब कुछ ही महीने का वक्त बचा है। ऐसे में सभी दल चुनावी मैदान में कूद चुके हैं और दूसरे दलों को कमजोर करने की कवायद में जुट गए हैं। लेकिन इस बार सबसे ज्यादा नुकसान होने वाला है सत्ताधारी बीजेपी को, क्योंकि जहां पहले ही वो उपचुनावों में कांग्रेस से मात खा चुकी है, वहीं अब पंजाब में जीत हासिल करने के बाद आम आदमी पार्टी ने भी हिमाचल में अपने कदम जमाने की कोशिश तेज कर दी है, जिससे अब आम आदमी पार्टी भी सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी के लिए मुसीबत बन गई है। दरअसल आप हिमाचल में लगातार रैलियां कर रही है। मंडी के सफल रोड शो के बाद अब आपके संयोजक अरविंद केजरीवाल ने प्रदेश के सबसे बड़े जिले कांगड़ा के शाहपुर में रैली करने का फैसला किया है। इससे भाजपा में बेचैनी बढ़ गई है, जिसके चलते खुद भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हिमाचल के एक के बाद एक दौरे प्रस्तावित कर रहे हैं। दूसरी ओर प्रदेश में आए दिन कोई ना कोई आम आदमी पार्टी में शामिल हो रहा है। उसी कड़ी में अब आप संयोजक अरविंद केजरीवाल की नजर कई बीजेपी नेताओं पर है। आम आदमी पार्टी की ओर से दावा किया जा रहा है कि कई नेता भाजपा से आम आदमी पार्टी में आने के लिए तैयार हैं और इस दावे के बाद से अरविंद केजरीवाल के दौरे से पहले नड्डा कांगड़ा के दौरे पर आ रहे हैं। बता दें कि कांगड़ा में विधानसभा की पंद्रह सीटें हैं और भाजपा में सबसे ज्यादा घमासान कांगड़ा में ही है और अब आम आदमी पार्टी के प्रदेश में ज्यादा सक्रिय होने से बीजेपी में डर का माहौल है। इसके चलते अब बीजेपी जमीनी स्तर पर survey भी करवा रही है। खैर, बीजेपी को कितना नुकसान होगा ये तो चुनावों के बाद ही पता चलेगा, लेकिन ये साफ है कि आप बीजेपी के जीत के रास्ते की रुकावट बन सकती है और इसका नतीजा ये भी हो सकता है कि दोनों के बीच में टक्कर का फायदा कांग्रेस उठा ले जाए।
हिमाचल में आपसे बीजेपी को डर लग रहा है तो पंजाब की आप सरकार से उसके विरोधी डरते दिख रहे हैं, क्योंकि पंजाब पुलिस कहीं भी दस्तक दे देती है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल के खिलाफ ट्वीट कर बीजेपी के कई नेता पहले ही पंजाब पुलिस के निशाने पर थे और अब पंजाब पुलिस कुमार विश्वास और कांग्रेस प्रवक्ता अलका लांबा के घर पर भी पहुँच गई है। तो क्या है पूरा मामला, देखिए ये रिपोर्ट।
आज का दिन कुमार विश्वास शायद ही कभी भुला पाए। एक वो वक्त था जब कुमार विश्वास दिल्ली के सीएम और आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल की तारीफों में कसीदे पड़ा करते थे, लेकिन अब ये दोस्ती टूट चुकी है। पंजाब चुनाव के वक्त कुमार विश्वास ने जिस तरह से अरविंद केजरीवाल को घेरा था और जो वीडियो कुमार विश्वास ने ट्विटर पर शेयर किए थे, उनसे सीधे तौर पर अरविंद केजरीवाल मुश्किल में नजर आ रहे थे। अब बारी कुमार विश्वास की है। आज सुबह सुबह पंजाब पुलिस के जवान कुमार विश्वास के घर पहुँच गए। इस बात की जानकारी कुमार विश्वास ने ट्वीट करके दी है। हालाँकि अब तक ये नहीं पता चल पाया है कि पंजाब पुलिस किन वजहों से कुमार विश्वास के घर पहुँची है, लेकिन पंजाब चुनावों के दौरान कुमार विश्वास ने आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर गंभीर आरोप लगाए थे। पुलिस के घर पहुँचने पर कुमार विश्वास ने अपने ट्वीट में पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान पर धोखा देने के आरोप लगाए हैं। उन्होंने कहा, कभी भगवंत मान को मैंने ही आप में शामिल करवाया था। उन्होंने पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान को चेतावनी देते हुए लिखा कि, कि सुबह सुबह पंजाब पुलिस द्वार पर पधारी है। एक समय मेरे द्वारा ही पार्टी में शामिल कराए गए को आगाह कर रहा हूं कि तुम दिल्ली में बैठे जिस आदमी को पंजाब के लोगों की दी हुई ताकत से खेलने दे रहे हैं, वो एक दिन तुम्हें व पंजाब को भी धोखा देगा। देश मेरी चेतावनी याद रखे। पंजाब विधानसभा चुनाव के दौरान कुमार विश्वास के सनसनीखेज वीडियो से राजनीति गर्मा गई थी। उन्होंने अरविंद केजरीवाल पर आरोप लगाया था कि केजरीवाल ने देश को तोड़ने की बात कही थी। यही नहीं, विश्वास ने इस मामले पर केजरीवाल से जवाब भी मांगा था। हालाँकि इसके जवाब में केजरीवाल ने खुद को स्वीट आतंकी बताते हुए कहा था कि वो लोगों के लिए स्कूल और अस्पताल बना रहे हैं। कुमार विश्वास के ट्वीट पर आम आदमी पार्टी के विधायक नरेश बालियान ने भी ट्वीट करके पलटवार किया है। कहा है कि कांप क्यों रहे हैं, जो चुनाव से पहले बोला था उसी का सबूत मांगने पंजाब पुलिस पहुँची है।
केजरीवाल के खिलाफ बयान देना अब नेताओं को भारी पड़ रहा है। पंजाब पुलिस ने साफ कर दिया है कि अगर कुमार विश्वास या अलका लांबा ने सहयोग नहीं किया तो उनकी गिरफ्तारी भी हो सकती है। दूसरी ओर इसे लेकर राजनीति भी तेज हो गई है। केजरीवाल पर पंजाब पुलिस के गलत इस्तेमाल का आरोप लग रहा है तो कई बार पुलिस भी गलती कर जाती है। महाराष्ट्र में शिवसेना सांसद संजय राउत पुलिस की एक गलती से असामाजिक व्यक्ति बन जाते हैं। तो क्या है पूरा मामला, देखिए रिपोर्ट। महाराष्ट्र की सियासत इस वक्त काफी गर्म है। बीजेपी और शिवसेना आमने सामने है। केंद्र की मोदी सरकार पर अब अपने बयान से वार करने वाले शिवसेना नेता संजय राउत को लेकर मुंबई पुलिस की जाँच में सनसनीखेज खुलासा हुआ है, जिसके बाद महाराष्ट्र की राजनीति में उबाल आना पक्का है। मुंबई पुलिस ने अपनी जाँच में ये दावा किया है कि शिवसेना के नेता संजय राउत और एनसीपी लीडर एकनाथ खड़से के फोन टैप किए गए थे।
उन्हें असामाजिक तत्व मानते हुए उनके फोन की टैपिंग कराई गई थी। मुंबई पुलिस ने कहा कि स्टेट इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट ने कुछ और लोगों के नाम असामाजिक तत्वों की लिस्ट में डाल दिए थे। पुलिस ने कहा कि ये लिस्ट गृह विभाग को भेजी गई थी और उसके बाद फोन टैपिंग की मंजूरी दी गई थी। पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस के कार्यकाल में ये टैपिंग होने का दावा मुंबई पुलिस की जांच में किया गया है। पुलिस ने कहा कि मंजूरी मिलने के बाद एनसीपी के नेता एकनाथ खड़से का फोन सड़सठ दिनों तक टैप किया गया था। इसके अलावा राज्यसभा सांसद संजय राउत के फोन की टैपिंग 60 दिनों तक की गई थी। आरोप है कि संजय राउत और एकनाथ खड़से के फोन की टैपिंग तब हुई जब रश्मि शुक्ला विभाग की हेड थी। पिछले दिनों उनके खिलाफ इसे लेकर केस भी दर्ज किया गया था। Additional commissioner of police Rajiv Jain की शिकायत के आधार पर रश्मि शुक्ला पर केस दर्ज किया गया था। रश्मि शुक्ला के खिलाफ सेक्शन एक सौ पैंसठ और आईपीसी के सेक्शन 26 के तहत केस दर्ज किया गया था। तो मुंबई पुलिस के इस खुलासे से साफ है कि शिवसेना सांसद संजय राउत बीजेपी के निशाने पर थे। संजय राउत के बयानों से परेशान बीजेपी ने उनके फोन टैप करवाए। आपको बता दें, महाराष्ट्र में जल्द ही बीएमसी के चुनाव होने वाले हैं, तो आने वाले चुनावों में बीजेपी और शिवसेना के बीच फोन टैपिंग का मामला भी गर्मा सकता है। वैसे बीजेपी पर फोन टैपिंग का आरोप पहली बार नहीं लगा। इससे पहले भी राहुल गांधी जैसे नेताओं के फोन टैप कराने को लेकर बीजेपी फंस चुकी है। राउत के फोन टैपिंग का मामला फडणवीस सरकार के समय का है। उस सरकार में शिवसेना भी शामिल थी। अब ये गलती पुलिस से हुई या फिर किसी के आदेश से, ये जांच का विषय है। दूसरी ओर इस समय जिस चीज पर देश की निगाहें टिकी हैं वो है देश के राष्ट्रपति की कुर्सी। दो महीने में ही राष्ट्रपति चुनावों की अधिसूचना जारी होने वाली है। सवाल है कि राष्ट्रपति का चुनाव निर्विरोध होगा या मुकाबला होगा। विपक्ष ने साफ कर दिया है कि वो अपना उम्मीदवार देने वाला है। राष्ट्रपति चुनावों में बीजेपी बहुमत से 9000 से ज्यादा वोट दूर है। ऐसे में विपक्ष अगर एकजुट होता है तो अपना राष्ट्रपति उम्मीदवार जिता सकता है। चुनाव की अधिसूचना दो महीनों में ही जारी हो जाएगी, इसलिए अभी से इसकी तैयारियां शुरू हो गई हैं। विपक्ष ने उम्मीदवार की तलाश शुरू कर दी है। इसके साथ ही विपक्षी एकता की भी कोशिश तेज हो गई है। देश के मौजूदा हालात को लेकर हाल ही में तेरह दलों के नेताओं के हस्ताक्षर वाली चिट्ठी में भी विपक्षी एकता की झलक दिखाई दी। जल्दी कई और दल भी विपक्षी गठबंधन में शामिल होने के संकेत दे रहे हैं। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी सीपीआई के महासचिव डी राजा ने साफ कर दिया है कि राष्ट्रपति चुनावों में विपक्ष अपना उम्मीदवार उतारेगा। तेरह राजनीतिक दलों की बैठक में इस पर आम सहमति हो चुकी है। पार्टी के कार्यक्रम में हिस्सा लेने बिहार पहुंचे राजा ने कहा कि पहले हमारी नजर नीतीश कुमार पर थी, लेकिन वो बीजेपी और आरएसएस के इशारे पर चलते हैं, उसके इशारे पर ही सरकार चलाते हैं, इसलिए हमने उनसे दूरी बना ली है। हम लोग नीतीश कुमार से बातचीत नहीं कर रहे हैं। राष्ट्रपति चुनावों में भी हम उनसे मदद नहीं मांग रहे। राष्ट्रपति चुनावों के लिए बहुमत विपक्ष के पास है। अगर सत्ताधारी दल खरीद फरोख्त की राजनीति नहीं करता है, केंद्रीय एजेंसियों से विपक्षी सदस्यों पर दबाव नहीं डालता है, तो चुनावों में विपक्ष का उम्मीदवार ही जीतेगा। राजा ने इस दौरान केंद्र सरकार की नीतियों पर जमकर निशाना साधा। सीपीआई महासचिव ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार की गलत नीतियों से देश आर्थिक संकट से गुजर रहा है। हर दिन पेट्रोलियम पदार्थों की कीमत बढ़ रही है, खाने पीने की चीजों की कीमतें आसमान छू रही हैं, आमजन त्रस्त है। देश में 90 प्रतिशत ग्रेजुएट युवा बेरोजगार है। मोदी सरकार संघीय ढांचे को कमजोर कर रही है। संविधान, लोकतंत्र और देश सभी मुश्किल में है। इसे बचाने के लिए लड़ाई लड़ी जाएगी। और बुलेटिन के आखिर में बात मोदी सरकार की एक और नाकामी की। मोदी सरकार देश में विकास का दावा करती है। हर मंच से पीएम मोदी ऐलान करते हैं कि हमने विकास से देश की तस्वीर और तकदीर दोनों बदली है, लेकिन मौजूदा हालात कुछ और ही कहानी बयां करते हैं। स्थिति बताती है कि सरकार केवल दावे करती है, जबकि हकीकत में तो विकास हुआ ही नहीं है, जिसकी कीमत आम जनता को चुकानी पड़ रही है। और अब तो लोगों की परेशानी और बढ़ने वाली है, क्योंकि आईएमएफ ने जीडीपी ग्रोथ अनुमान को घटा दिया है।
देश का विकास तभी संभव है जब अर्थव्यवस्था तेज गति से आगे बढ़ेगी, लेकिन जब से मोदी सरकार ने देश की सत्ता संभाली है तब से अर्थव्यवस्था गोते लगा रही है, लाल निशान से हरे निशान की तरफ बढ़ ही नहीं पा रही है और अब तो दिनों दिन हालात बिगड़ते ही जा रहे हैं, जिसे लेकर रेटिंग एजेंसियां भी लगातार अलर्ट जारी कर रही हैं। अब अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने भी देश को निराश करने वाले आंकड़े जारी किए हैं। आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए भारत को लेकर अपने इकोनॉमिक ग्रोथ फोरकास्ट में कटौती की है। अपनी नई वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट में आईएमएफ ने चालू वित्त वर्ष में देश की आर्थिक विकास दर 8.2 रहने का अनुमान जताया है। इससे पहले आईएमएफ ने जब जनवरी में अपनी रिपोर्ट जारी की थी, तब उसने चालू वित्त वर्ष में देश की आर्थिक वृद्धि दर 9% रहने का अनुमान जताया था। इतना ही नहीं, आईएमएफ ने अगले वित्त वर्ष के इकोनॉमिक ग्रोथ रेट अनुमान को भी कम किया है। पहले आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2023-24 में देश की आर्थिक वृद्धि दर 7.1% रहने का अनुमान जताया था। इसे अब 0.2% कम करके 6.9% कर दिया गया है। हालांकि आईएमएफ की रिपोर्ट अगले साल महंगाई घटने के संकेत देती है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की रिपोर्ट के मुताबिक वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की महंगाई दर 6.1% रह सकती है, जबकि अगले वित्त वर्ष 2023-24 में इसके 4.8% पर रहने का अनुमान है। आईएमएफ के आर्थिक वृद्धि दर अनुमान में कटौती से पहले वर्ल्ड बैंक भी भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ का फोरकास्ट घटा चुका है। विश्व बैंक का अनुमान है कि 2022-23 में भारत की आर्थिक वृद्धि दर 8% रहेगी। अब तमाम रेटिंग एजेंसियां अपने अनुमान को घटा रही हैं, जो देश के लिए बड़ी चिंता का सबब बन सकता है, क्योंकि जब तक विकास दर नहीं बढ़ेगी तब तक तरक्की संभव नहीं है।
तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।